बड़े बड़ाई ना करें, बड़ों न बोलें बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरो मोल। एक जीवन की पूरी परिक्रमा के बाद इंसान जो सबक खुद हासिल करता है, वो चाहता है उसका फ़ायदा उसके अपनों को भी मिले। लेकिन ज़्यादातर नई पीढ़ी पुरानी पीढ़ी को बीते ज़माने की कहानी की तरह लेती है। अक्सर इस तरह की चेतावनियाँ समाज में प्रसारित होती रहती हैं कि आज की पुरानी पीढ़ी कहीं वो आखिरी पीढ़ी न हो जाए जो थोड़े में सब्र करना, मिल बांट कर जीना और सबकी खुशी में खुश होना जानती थी। ठीक कहा है रहीम ने कि बड़े लोग अपने मुँह अपनी बड़ाई नहीं करते, जैसे हीरा खुद अपनी कीमत नहीं बखानता। रहीम का ही एक और दोहा है, वृक्ष कभऊ नहीं फल भकें, नदी न संचय नीर, पर मारत के कारने साधुन धरा शरीर। ऐसे ही परोपकारी थे राजा गिलंद। सारे बुंदेलखंड में उनके नाम का डंका बजता था। वे खुद फरियादी तक पहुंचकर उसकी मदद करते थे। चलिए आज आपको सुनवाते हैं उनकी पूरी कहानी और आमंत्रित करते हैं बुंदेल धरा की विदुषी कथाकार Dr.USHA SAXENA को। नमस्कार उषा जी, बहुत स्वागत है आपका mann ke mausam में।
नमस्कार नीलम जी।
तो उषा जी, आज हम सुनेंगे आपसे BUNDELI LOK KATHA PAROPKARI RAJA GILAND।
वर्षों पुरानी बात है। उन दिनों बुंदेलखंड में राजा गिलंद नामक एक लोकप्रिय शासक थे।
जी।
वे बड़े ही धर्मपरायण, दयालु, संवेदनशील और न्यायप्रिय थे। प्रजा उन्हें देवता की तरह पूजती थी। किसी का भी दुख वे सहन नहीं कर पाते थे।
हम्म।
एक दिन वे जंगल में आखेट के लिए गए। वहाँ उन्हें शाम हो गई। उनके एक सैनिक ने आकर बताया, महाराज, यहाँ से कुछ दूर महुए के पेड़ के नीचे एक अकेली लड़की बैठकर रो रही है। कोई दुखियारी जान पड़ती है।
अच्छा।
हाँ, महाराज तुरंत ही उसे देखने चल दिए। सैनिक ने ठीक ही कहा था, घोर जंगल में पेड़ के नीचे बैठकर अकेली बालिका बिलख बिलख कर रो रही थी।
हम्म।
अत्यंत सुंदर थी, सोलह श्रृंगार किए हुए थी, नवविवाहिता सी जान पड़ती थी। महाराज ने स्नेह से पूछा, क्या बात है, इस घनघोर जंगल में अकेली क्यों बैठी हो?
हम्म।
अरे इतने फूट फूट कर क्यों रो रही हो? क्या नाम है तुम्हारा? डरो नहीं, मैं राजा गिलंद हूँ, शायद तुम्हारा दुख दूर कर सकूँ।
हम्म।
लड़की ने थोड़ा संयत होकर कहा, महाराज, मेरा नाम सुवर्णा है।
मैं अपने पति के साथ ससुराल जा रही थी, वे किसी बात पर रुष्ट हो गए, मुझसे रास्ते भर बात नहीं की, मुझे यहाँ बिठाकर चले गए कि तुम्हारे लिए पानी लेने जा रहा हूँ।
हम्म।
अब तो अंधेरा गहराने लगा है, मैं कहाँ जाऊँ? मुझे तो अपने गांव का रास्ता भी नहीं मालूम, न ही ससुराल का। सुना है वे कहीं के राजकुमार हैं।
अरे राजकुमार हैं और ऐसे अपनी पत्नी को छोड़ गए।
<laughs> उसने फिर रोना शुरू कर दिया।
हम्म।
महाराज उसकी बात सुनकर बहुत दुख हुए। उन्होंने कहा, इस बियाबान जंगल में तुम्हारी जान को खतरा है, मेरे मेरे साथ चलो, जब तक तुम्हारे घर परिवार का पता नहीं चल जाता तुम वहीं पर रहना।
सही बात है। हम्म। हम्म। जी।
राजा गिलंद उसे अपने साथ अपने राज्य लेवा ले गए।
हम्म।
महल पहुंचकर राजा ने उसकी व्यवस्था अपनी बेटी को सौंप दी। राजकुमारी से सुवर्णा ने विनती की, राजकुमारी जी, मेरे रहने के लिए ऐसे स्थान की व्यवस्था करें जहां केवल स्त्रियां ही आए।
हम्म।
मैं अपना जीवन तपस्विनी की तरह बिताना चाहती हूँ। मैं बारह वर्ष तक भगवान शिव की तपस्या करूंगी, केवल फल दूध का सेवन करूंगी। इस बीच यदि मेरे पति मुझे लेने आ गए तो ठीक है, अन्यथा समय बीतने पर ईश्वर का जो आदेश होगा मानूंगी।
हम्म।
उधर अपने राज्य वापस लौटने पर राजकुमार को अपनी भूल का एहसास हुआ। उनका क्रोध शांत हो चुका था। पश्चाताप की अग्नि जल उठी। मासूम पत्नी ने कितनी बार उनसे क्षमा मांगी थी और वे इस तरह उसे जंगल में अकेला छोड़ आए थे।
चलो कुछ उनको एहसास तो हुआ इस बात का।
हाँ, हाँ। अगली सुबह वे जंगल वापस गए, पर दूर दूर तक उनकी पत्नी को कोई पता ही नहीं था।
हम्म। जी।
वे निराश होकर वापस लौट आए। वे हर समय उदास रहने लगे। अपने इस अपराध के लिए राजकुमार अपने आप को माफ नहीं कर सके थे। ये यही अपराध बोध उनकी उदासी का कारण था।
सही बात है। हम्म। हम्म।
उस राज के प्रधान के कुंवर से उनकी बड़ी मित्रता थी।
जी।
दोनों दोनों साथ ही साथ अपनी बहुओं को विदाने कराने गए थे। कुंवर अपनी पत्नी को ले आए थे, लेकिन राजकुमार अपनी पत्नी को जंगल में छोड़ आए थे।
हम्म।
कुंवर से कह दिया था कि ससुराल वालों ने भेजा ही नहीं।
अरे वाह।
कुंवर हाँ, कुंवर से अपने मित्र की उदासी न छिप सकी।
हम्म। हम्म।
उन्होंने राजकुमार से कहा, राजकुमार, अब तो काफी दिन हो गए हैं, भाभी को ले आइए ना, आपका सोनापन दूर हो जाएगा।
हम्म।
कैसे ले आऊं मित्र, वो अब क्या जीवित होगी? राजकुमार ने उदास होकर कहा, यह आप कैसी बातें कर रहे हैं?
हम्म।
आप मेरे बचपन के मित्र हैं, आपकी बात में कोई रहस्य लगता है।
हम्म।
बताइए ना क्या बात है?
हुँ।
संभव है मैं आपके लिए कुछ कर सकूँ, आपके कुछ काम आ सकूँ।
हुँ।
राजकुमार ने जो बताया उसे सुनकर कुंवर स्तब्ध रह गया। अपनी अपनी पत्नियों को विदा कराने दोनों साथ साथ निकले थे।
हुँ।
रास्ते में एक स्थान पर एक चौराहा पड़ा। एक रास्ता कुंवर की ससुराल की ओर जाता था, दूसरा राजकुमार की ससुराल की ओर। एक निश्चित तिथि पर उसी स्थान पर मिलने का वायदा कर दोनों अपनी अपनी राह चले गए। राजकुमार को प्यास लगी। उन्होंने देखा कुएँ पर एक बहुत सुंदर लड़की पानी भर रही।
हुँ।
लड़की ऐसी थी मानो स्वर्ग की अप्सरा।
अच्छा।
हाँ बहुत सुंदर थी। राजकुमार को देखकर उसने घूंघट मार लिया।
हुँ।
राजकुमार ने उससे कहा, मुझे बहुत प्यास लगी है, पानी पिला दो। लड़की ने घड़े से पानी पिलाना प्रारंभ किया। राजकुमार चुल्लू से पानी पी रहे थे, लेकिन उनकी दृष्टि उस लड़की की ओर थी।
अच्छा। हुँ।
उसका घूंघट थोड़ा सा सरक गया था।
हुँ।
राजकुमार ने कहा, हे सुंदरी, तुम इस निर्जन वन में अकेले पानी भर रही हो, क्या तुम्हारे पति एकदम बेकार हैं? लड़की का मुख पति के संबंध में ऐसी बात सुनकर तमतमा उठा। उसने क्रोध से कहा, पानी पीना हो तो पी लीजिए, हमें तो लगता है आप अत्यंत अभद्र हैं, <laughs> कौए की तरह हैं। <laughs> हम तो अपने हंस की हंसनी हैं, हंस की हंसनी है हम।
हाँ। हुँ।
राजकुमार को उसकी बात सुनकर बहुत क्रोध आया।
हुँ।
वे पानी पीना छोड़कर चल दिए।
जी।
संध्या हो हाँ संध्या होते ही वे अपने ससुराल पहुँचे।
हुँ।
<laughs> वहाँ पहुंचकर उन्होंने देखा जिस बालिका को वो छेड़ रहे थे वो उन्हीं की ब्याहता पत्नी थी।
वाह! वाह! क्या बात है।
अब उन्होंने अपना सारा क्रोध उस पर उतारा, उससे ढंग से बात नहीं की और बस यही कहा, तुम हंस की हंसनी, हम कग्गा गैल गमार।
हाँ, तो उन्होंने पकड़ ली वो बात उसकी।
वह बात पकड़ ली उन्होंने। लड़की की आँखें छलक उठी, वे उसे विदा करा कर ले चले।
हुँ।
लड़की रास्ते भर क्षमा मांगती रही, लेकिन उनका क्रोध शांत नहीं हुआ।
हुँ।
रास्ते में घनघोर जंगल में उसके लिए पानी लाने का बहाना करके उसे छोड़कर चले आए।
नहीं, ये तो बहुत ही बुरी बात थी उनकी।
अन्याय किया, अंधेरे में छोड़े आए।
हुँ।
राजकुमार की व्यथा सुनकर कुंवर का दिल भर आया। वे बोले, मित्र, आपने ये ठीक नहीं किया। वे तो आपको जानती भी नहीं थे, इसलिए अपना मुँह ढाक रखा था। आपने फिर भी उनका मुख देखकर उनके पति को अभद्र और गमार कह दिया।
उन्होंने तो आपको हंस ही कहा था। खैर छोड़िए, हम उनको ढूँढने चलते हैं।
हम्म।
नहीं मित्र, क्या वो अब जीवित होगी? राजकुमार ने उदास होकर कहा।
हम्म।
हो सकता है भाभी जंगल के किसी कोने में झोपड़ी बनाकर रह रही हो। हम कल ही चलेंगे, कुंवर ने कहा।
हम्म। जी।
दू, दूसरे दिन पौ फटते ही दोनों मित्र घोड़ों पर बैठकर चल दिए।
हम्म।
जंगल का कोना कोना छान डाला, लेकिन कोई नहीं मिला। कुंवर हार मानने वाले नहीं थे। उन्होंने अपना उत्साह नहीं छोड़ा। आसपास के राज्यों में उन्हें खोजते हुए आगे बढ़ते गए।
हम्म।
थोड़ी दूर पर उन्हें एक भीलनी दिखाई दी।
अच्छा।
उसने अपनी लकड़ी का गट्ठर उठाने के लिए राजकुमार से मदद मांगी।
हम्म।
राजकुमार गट्ठर नहीं उठा पाए तो भीलनी ने कहा, वाह राजकुमार, आप एक गट्ठर नहीं उठवा सके, प्रजा का भार कैसे संभालेंगे? एक हमारे महाराज गिलंद है जो अपनी प्रजा के साथ न जाने कितने अनाथ लोगों का बोझ उठा रहे हैं।
अच्छा।
राजा गिलंद, क्या हम राजा गिलंद के राज में हैं? कुंवर ने कहा हाँ कुंवर, ये राजा गिलंद का राज है।
हम्म। हम्म।
वे अपनी प्रजा को तो संभालते ही हैं, न जाने कितने अनाथ लोगों को सहारा देते हैं। देखिए ना, वे अनाथ लोगों के लिए महल बनवा रहे हैं, जिसकी देखरेख उनकी राजकुमारी कर रही हैं। अच्छा चलती हूँ राजकुमार, एक अनाथ लड़की को भी वो ले आए हैं हमारे राजा, बड़े दयालु हैं। भीलनी चली गई।
हम्म।
कुंवर के मन में आशा का अंकुर फूटा।
हम्म।
उसने कहा, राजकुमार, चलिए राजकुमारी क्या काम करते हैं। तो उन्होंने मजदूरों का वेश बनाया और बेलदारी का काम करने लगे।
हम्म। हम्म।
एक दिन कुंवर ने एक दोहा पढ़ा, चंद्र वदनी मृगलोचनी हर पल करे उपासना। चंद्र बदनी मृगलोचनी हर पल करे उपासना, सुंदर वर घर इन्हें मिले, यही हमारी प्रार्थना।
हम्म।
कुंवर का दोहा सुनकर राजकुमारी का चेहरा तमतमा उठा। उसने पूछा, कौन हो तुम? तुमने जो दोहा पढ़ा है उसका अर्थ ठीक से समझाओ, नहीं तो कठोर दंड दूँगी।
हम्म।
अब कुंवर तो निडर थे, बोले, इसका अर्थ है हमारी राजकुमारी चंद्रमुखी है, उनके नेत्र हिरन की तरह सुंदर हैं, वो देवी माँ की अनन्य उपासिका है।
हम्म।
हम माँ से प्रार्थना करते हैं कि उन्हें उनके अनुकूल सुंदर वर और समृद्ध ससुराल मिले।
जी।
राजकुमारी दोहा सुनकर प्रभावित तो हुई, लेकिन क्रोध से भरकर बोली, कौन हो तुम दोनों? इस दोहे का रचयिता कोई बुद्धिमान व्यक्ति ही हो सकता है। अपना असली परिचय दो तुम लोग, अन्यथा दंड दूँगी।
हम्म।
अब दोनों ने दूर जाकर कपड़े बदले। कुंवर ने आकर बताया, राजकुमारी जी, ये दतिया राज के राजकुमार हैं और मैं इनके राजमंत्री का पुत्र। हम इनकी पत्नी को खोज रहे हैं। आप एक बार उस अनाथ लड़की को हमें दिखाने की कृपा करें, शायद वे राजकुमार की पत्नी हो। हम आपसे करबद्ध प्रार्थना करते हैं राजकुमारी जी।
हम्म।
राजकुमारी राजकुमार और कुंवर को लेकर महाराज गिलंद के पास गई और उनसे कहा, पिताजी, एक बार इन्हें उस लड़की को दिखा दीजिए। राजा गिलंद तो ठहरे धर्मात्मा, उन्होंने उस लड़की को दोनों को दिखा दिया। राजकुमार ने अपनी पत्नी को पहचान लिया। उनकी आँखों से आंसुओं का झरना बह चला। वे पश्चाताप के आँसू थे। उन्होंने महाराज को सच्चाई बता दी। उधर पति के आँसू देखकर पत्नी बिलक बिलक कर रोने लगी।
हम्म।
उसने अपने इष्ट देव शिव जी की उपासना की थी ना, आज उसकी तपस्या फलीभूत हुई थी।
हम्म। चलिए दिन बहुरे उनके।
<laughs> महाराज गिलन तो प्रजापालक और संवेदनशील थे। उन्होंने मंत्री को बुलाकर कहा, मंत्रीवर, जो लड़की हमें जंगल में मिली थी वो इन राजकुमार की पत्नी है, तुरंत इनकी विदा की व्यवस्था करें।
हम्म।
राजकुमार कुंवर ने ऐसे धर्मात्मा राजा को नमन किया। तीनों ने महाराज के चरण स्पर्श किए। एक शुभ मुहूर्त में राजकुमार अपनी पत्नी मित्र के साथ अपने राज वापस आ गए। राज में खुशियाँ ही खुशियाँ बरस उठी।
रूठे सुजन मनाइए जो रूठे सौ बार, रूठे सुजन मनाइए जो रूठे सौ बार, रहीमन फिर फिर पोइए टूटे मुक्ताहार।
हम्म। हम्म।
उषा जी, राजकुमार और सुवर्णा के संयोग में परोपकारी राजा गिलंद की तो बड़ी भूमिका है ही, प्रधान के कुंवर का भी बहुत बड़ा योगदान है।
हम्म। हाँ हाँ, ये तो है। उन्होंने भी बहुत प्रयास किया उनको ढूंढवाने में।
कहते हैं सकारात्मक सोचो तो सकारात्मक साकार हो जाता है।
जी।
राजकुमार ने तो हार मान ली थी, ये तो उसके मित्र का आग्रह था जिसने कथा को सुखांत तक पहुंचाया। उषा जी, बहुत सारे संदेश हैं आपकी इस कथा में। सच है, इसीलिए बहुरंगी है हमारी बुंदेल धरा।
<laughs> हाँ जी।
आपका बहुत आभार, बहुत धन्यवाद।
नमस्कार नीलम जी।